Welcome friends, welcome to my YouTube channel Ias yatra. Friends, आज का टॉपिक है वर्ल्ड वाइड रेडियो नेविगेशन। तो ये क्या है और ये न्यूज़ में क्यों है, इसके विषय में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और साथ में हम ये भी जानेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन क्या है, भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली क्या है और GEO SYNCHRONOUS ORBIT क्या है, इस विषय पर भी हम चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की daily current affairs से रिलेटेड वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, चलते हैं वीडियो की तरफ। मेरा नाम आशीष है। सबसे पहले जान लेते हैं न्यूज़ में क्यों है। भारत विश्वव्यापी रेडियो नेविगेशन प्रणाली world wide radio navigation system के एक भाग के रूप में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा मान्यता प्राप्त अपने स्वतंत्र भारतीय क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली I R N S S के साथ दुनिया का चौथा देश बन गया है। इसके प्रमुख बिंदु जान लेते हैं। 4 से 11 नवंबर 2020 तक आयोजित अपनी हालिया बैठक के दौरान IMO की समुद्री सुरक्षा समिति ने I R N S S को विश्वव्यापी रेडियो नेविगेशन प्रणाली के घटक के रूप में मान्यता प्रदान कर दी है। अन्य तीन देश जिनके पास IMO द्वारा मान्यता प्राप्त नेविगेशन प्रणाली है वे हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस एवं चीन। IMO ने विभिन्न देशों को अपने स्वयं के उपग्रह नेविगेशन सिस्टम को डिजाइन करने के लिए प्रोत्साहित किया है। IMO ने अब I R N S S को एक वैकल्पिक नेविगेशन मॉड्यूल के रूप में स्वीकार कर लिया है। पहले यह केवल पायलट आधार पर उपयोग में था, किंतु अब सभी व्यापारिक जहाज इनका उपयोग करने के लिए अधिकृत हैं, यहाँ तक कि मछली पकड़ने के छोटे जहाज भी। अब अमेरिका के जीपीएस और रूस के ग्लोनास की तरह व्यापारिक जहाज़ों की जानकारी प्राप्त करने के लिए I R N S S का उपयोग किया जा सकेगा। I R N S S को हिंद महासागर में जहाज़ों के नेविगेशन में सहायता हेतु सटीक स्थिति सूचना सेवाएं प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। और I R N S S क्या है ये अब जान लेते हैं। I R N S S का पूरा नाम भारतीय क्षेत्रीय navigation satellite system, Indian regional navigation satellite satellite system है और यह उपग्रहों अर्थात सैटेलाइट का एक सेट है जो एक साथ भारत को जीपीएस के समान एक क्षेत्रीय स्थिति वाला सिस्टम प्रदान कर सकता है। इसरो की वेबसाइट के मुताबिक यह प्रणाली उपयोगकर्ताओं के प्राथमिक कवरेज क्षेत्र में 20 मीटर से अधिक तक की सटीक स्थिति हेतु डिज़ाइन की गई है और यह भारत की सीमा के करीब 1500 किलोमीटर के घेरे में भी अपनी सेवाएं प्रदान कर सकता है। अभी तक कितने I R N S S satellite स्थापित किए गए हैं? तो फ्रेंड्स, अभी तक कुल 7 I R N S S satellite one A से वन जी तक स्थापित किए गए हैं।
Satellite A B F G को GEO SYNCHRONOUS ORBIT में स्थापित किया गया है, जिसका अर्थ है कि वे पृथ्वी के ऊपर एक निश्चित स्थान पर अवस्थित हैं तथा वे पृथ्वी की कक्षा में परिक्रमा करते हैं। शेष तीन सी डी ई को जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में स्थापित किया गया है। ये पृथ्वी के साथ साथ भूमध्य रेखा पर स्थापित है तथा पृथ्वी की कक्षा में परिक्रमा करते हैं। पिछले I R N S S one H का प्रक्षेपण इकतीस अगस्त 2017 को किया गया था, जो कि असफल रहा था। I R N S S के प्रमुख अवयव क्या हैं ये भी जान लेते हैं। ये सैटेलाइट न केवल भूमि के नेविगेशन में बल्कि समुद्री और हवाई नेविगेशन में भी मददगार हैं। इन उपग्रहों से प्राप्त डेटा को वाहन चालकों को दृश्य और वॉइस नेविगेशन सहायता देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ये सैटेलाइट आपदा प्रबंधन के साथ साथ उचित समय प्रबंधन में भी मददगार साबित हो सकते हैं। I R N S S one की विशेषताएं, इसका वजन 321 टन है। P S L V C forty one I R N S S one I को प्रक्षेपण के बाद 19 मिनट 19 सेकंड में कक्षा में स्थापित कर देगा। यह I R N S S satellite समूह की नौवां सैटेलाइट है। इसे सब GEO SYNCHRONOUS ट्रांसफर ऑर्बिट में स्थापित किया जाएगा और इसका सबसे नज़दीकी बिंदु पृथ्वी के ऊपर दो सौ चौरासी किलोमीटर पर होगा, जबकि सबसे दूरतम बिंदु पृथ्वी के ऊपर 20,650 किलोमीटर पर होगा। अन्य सभी I R N S S उपग्रहों की तरह I R N S S one I को भी दो पेलोड, एक नेविगेशन पेलोड और दूसरा रेंगिंग पेलोड होंगे। तो नेविगेशन पेलोड का इस्तेमाल स्थिति, गति तथा समय के निर्धारण के लिए किया जाएगा, जबकि रेंगिंग पेलोड का इस्तेमाल सैटेलाइट की आवृत्ति रेंज का निर्धारण करने के लिए किया जाएगा। अब हम जान लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के विषय में। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष संस्था है जिसका स्थापना वर्ष 1948 में जिनेवा सम्मेलन के दौरान एक समझौते के माध्यम से की गई थी। IMO की पहली बैठक इसकी स्थापना के लगभग 10 वर्षों अर्थात वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन के कुल एक सौ चौहत्तर सदस्य तथा तीन एसोसिएट सदस्य और इसका मुख्यालय लंदन में स्थित है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारण प्राधिकरण है जो मुख्य रूप से अंतर्राष्ट्रीय शिपिंग की सुरक्षा में सुधार करने और जहाज़ों द्वारा होने वाले प्रदूषण को रोकने हेतु उत्तरदायी है। शिपिंग वास्तव में एक अंतर्राष्ट्रीय उद्योग है और इसे केवल तभी प्रभावी रूप से संचालित किया जा सकता है जब नियमों और मानकों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकार किया जाए। ध्यातव्य है कि IMO अपनी नीतियों को लागू करने के लिए जिम्मेदार नहीं है और ना ही IMO के पास नीतियों के प्रवर्तन हेतु कोई तंत्र मौजूद है। इसका मुख्य कार्य शिपिंग उद्योग के लिए एक ऐसा नियामक ढांचा तैयार करना है जो निष्पक्ष एवं प्रभावी हो तथा जिसे सार्वभौमिक रूप से अपनाया व लागू किया जा सके। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आज के वीडियो से आपको ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए good bye, thank you for watching friends. अपना ख्याल रखिए, घर पे रहिए, कोरोना से बच के रहिए, मास्क का उपयोग कीजिए, हाथ को समय समय पर धोते रहिए। Thank you for watching friends.